दोस्तों asia cup 2022 के पॉइंट्स टेबल में तीन टीमें हैं जो ऑफिशियली Qualify कर चुकी हैं, तो ये एक टीम है जो Super 4 से बाहर हो चुकी है और चौथी टीम कौन सी रहने वाली है मैं इस वीडियो में आपको आगे बताने वाला हूं। वही asia cup 2022 का नया पॉइंट्स टेबल कैसा हो भी आपको बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है बहुत इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक अब बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों कल बहुत ही रोमांचक और बेहतरीन मुकाबला श्रीलंका और बांग्लादेश के बीच खेला गया। बांग्लादेश को रोमांचक मुकाबले में श्रीलंका हराकर Super 4 में Qualify कर चुकी है। और सबसे पहले हम बात करते हैं उन तीन टीमों की जो Super 4 में Qualify कर चुकी। तो दोस्तों सबसे पहली जो टीम है जो Super 4 में Qualify किया हुआ है अफगानिस्तान। अफगानिस्तान टीम का प्रदर्शन काफी बेहतरीन है, जहां इस टीम ने दो मैच खेले और दोनों ही मैच में इस टीम को जबरदस्त जीत मिली है और ये टीम ऑफिशियली Super 4 में Qualify कर लिया है। वहीं दूसरी जो टीम है जो Super 4 में जगह पक्की कर ली है वो है टीम India. India का भी प्रदर्शन काफी बेहतरीन और अच्छा रहा है और इस टीम ने दो मैच खेले और दोनों ही मैच में इस टीम ने जबरदस्त प्रदर्शन करके चार अंकों के साथ पॉइंट्स टेबल में पहले नंबर पर भी है और ये टीम ऑफिशियली Super 4 में Qualify भी कर लिया है। वहीं तीसरी जो टीम है जो Super 4 में जगह पक्की कर ली है, कल का मुकाबला जीतने के बाद श्रीलंका भी Super 4 में पहुंच चुकी है। श्रीलंका हालांकि दो मैच खेली और दो मैच में से एक मैच में जीती है, तो वहीं एक मैच में इस टीम को हार मिली है, लेकिन जबरदस्त जीत के साथ ये भी टीम Super 4 में जगह पक्की कर ली है। तो अफगानिस्तान, India और श्रीलंका ये तीन टीमें हैं जो ऑफिशियली Super 4 में Qualify कर लिया है। वहीं अब बात करते हैं उस टीम की जो Super 4 से बाहर हो चुकी है, तो वो टीम है बांग्लादेश। कल का मुकाबला हारने के बाद उस टीम ने दो मैच खेले और दोनों ही मैच में इस टीम को हार मिली है और ये टीम ऑफिशियली Super 4 से बाहर हो चुकी है। बात करते हैं उन टीमों की जो Super 4 की रेस में अभी भी कायम है। तो पहली जो टीम है हांगकांग है। हांगकांग ने एक मैच खेला और उस मैच में इस टीम को हार मिली है। इस टीम को एक मैच और खेलना है और उस मैच में जीतना बेहद जरूरी है। अगर टीम वो मुकाबला जीतती है तो ये टीम सीधा सीधा Super 4 में पहुंच जाएगी। वहीं दूसरी जो टीम है पाकिस्तान है। पाकिस्तान टीम भी एक मैच खेली और उस मैच में इस टीम को हार मिला, तो एक मैच अभी इस टीम को और खेलना है। अगर उस मैच में जीतती है तो टीम Super 4 में पहुंचेगी, अगर हारती है तो Super 4 से वो ऑफिशियली बाहर हो जाएगी। तो आज हांगकांग और पाकिस्तान के बीच मुकाबला खेला जाएगा। जो मुकाबला जीतेगा वो Super 4 में पहुंचेगा और जो मुकाबला हारेगा वो घर जाने वाला है। तो दोस्तों अगर हम चार टीमों की बात करें तो जैसे कि India, Afghanistan और श्रीलंका, ये तीन टीमें तो पहुंच चुकी है। बाकी की चौथी जो टीम रहेगी वो आपको क्या लगता है, क्या पाकिस्तान रहेगी या फिर हांगकांग रहेगी? आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताना। वही अब बात कर लेते हैं पॉइंट्स टेबल की, तो ग्रुप बी के पॉइंट्स टेबल में पहले नंबर पर अफगानिस्तान, दूसरे नंबर पर श्रीलंका, तीसरे नंबर पर बांग्लादेश। ग्रुप ए के पॉइंट्स टेबल में पहले नंबर पर India, दूसरे नंबर पर पाकिस्तान, तीसरे नंबर पर हांगकांग शामिल है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना। Thank you so much guys for watching this.